हेलो स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हुए अब हम चतुर्भुज के प्रकार समझेंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि चतुर्भुज पांच प्रकार के होते हैं। सबसे पहला होता है समांतर चतुर्भुज, इसके बाद आयत, इसके बाद समचतुर्भुज, फिर वर्ग और फिर इसके बाद समलंब चतुर्भुज। तो आइए इन्हें एक एक करके समझ लेते हैं। सबसे पहले यदि बात करें हम समांतर चतुर्भुज की, तो देखिए इसमें शब्द आया है समांतर। तो समांतर क्या होता है? समांतर रेखाएं आपने पढ़ी होंगी। समांतर रेखाएं कैसी होती हैं? जैसे हमने यहाँ पे एक रेखा इस तरीके से खींची, ये देखिए, और इसी के समांतर हमने यहाँ पे एक रेखा और खींच दी, ये देखिए, यहाँ पे थोड़ा अंतर देके इस तरीके से। तो ये दोनों रेखाएं समांतर रेखाएं होंगी, क्योंकि इनके बीच का अंतर जितना यहाँ पे है उतना ही अंतर यहाँ पे है। इनके बीच में जितना स्थान यहाँ पे है उतना ही स्थान यहाँ पे है। अगर हम रेखाएं कुछ इस तरीके से खींच देते हैं, जैसे एक रेखा हमने कुछ इस तरीके से खींची, लेकिन दूसरी रेखा हमने इस तरीके से खींच दी इसी के साथ में, ये देखिए, तो ये समांतर रेखाएं नहीं होंगी। क्यों नहीं होंगी? क्योंकि इनके बीच का यहाँ पे अंतर ज़्यादा है, इन दोनों रेखाओं के बीच का जो गैप है यहाँ पे ज़्यादा है और यहाँ पे कम है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो गैप है ये कम है और यहाँ पे जो है ज़्यादा है। बल्कि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे जितना ज़्यादा गैप है बिल्कुल उतना ही यहाँ पे भी है, उतना ही यहाँ पे भी है। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं, यानी कि एक दूसरे से समान दूरी पर हैं। इन दोनों रेखाओं के बीच का जो अंतर है हमेशा समान रहेगा। तो समांतर रेखाओं से ही ये चतुर्भुज बनता है। कैसे, आइए देखते हैं। जैसे हमने यहाँ पे एक तिरछे में इस तरीके से रेखा खींची और इसी के समांतर थोड़ा सा अंतर देके तिरछे में ही, अब चूंकि समांतर खींचनी है तो बिल्कुल ऐसे ही खींचेगी, यहाँ पे भी हम एक रेखा खींच देते हैं, ये देखिए। तो ये रेखाएं आपस में कैसी हैं, समांतर हैं। अगर हम दो अन्य रेखाएं भी खींचें जो जो भी एक दूसरे के समांतर होंगी, जैसे यहाँ पे एक ये रेखा और दूसरी यहाँ पे खींचेंगे, ये देखिए ये रेखा।
तो ये दोनों रेखाएँ भी आपस में समांतर हैं और ये दोनों रेखाएँ भी आपस में समांतर हैं, तो समांतर रेखाएँ हैं। तो इस तरीके से चार भुजाओं की एक बंद आकृति बनती है। आप देख लीजिए, एक, दो, तीन, चार, तो चार भुजाओं की एक बंद आकृति बनेगी जिसे हम चतुर्भुज कहते हैं और समांतर रेखाओं से बना है, इसलिए समांतर चतुर्भुज होगा। अब इसमें एक और खासियत होती है, एक और इसकी विशेषता होती है कि जो समांतर रेखाएँ हैं आमने सामने, जैसे इसके समांतर ये है, तो ये बिल्कुल बराबर होती हैं। अगर यहाँ से लेके यहाँ तक इन दोनों के बीच में अगर ये मान के चलिए अगर ये दो सेंटीमीटर है तो इसके सामने जो समांतर रेखा है ये वाली, ये भी दो सेंटीमीटर ही होगी। इसी तरीके से अगर ये वाली रेखा एक सेंटीमीटर है तो इसके सामने की ये वाली रेखा भी एक सेंटीमीटर ही होगी। तो कहने का मतलब है कि समांतर चतुर्भुज में जो समांतर जो दो रेखा सम्मुख जो भुजाएँ होती हैं, इन्हें हम भुजाएँ भी कह सकते हैं, सम्मुख भुजाएँ जो होती हैं वो समांतर होती हैं और बराबर होती हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो सम्मुख भुजाएँ हैं, ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर हों और बराबर हों। सम्मुख भुजाएँ आप जानते हैं आमने सामने की भुजाएँ। तो बस समांतर चतुर्भुज की डेफिनेशन क्या होगी, ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर हों साथ ही साथ बराबर हों। अब समांतर चतुर्भुज देखिए एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। इस तरीके से ये वाला चतुर्भुज भी समांतर चतुर्भुज है। आप देख सकते हैं कि जैसे इसके ये चार शीर्ष हैं, ये देखिए ये शीर्ष कहलाते हैं। ये वाली भुजा और इसके सामने की भुजा ये होगी, तो ये दोनों सम्मुख भुजाएँ होंगी। तो सम्मुख भुजाएँ आप देख सकते हैं एक दूसरे के समांतर हैं। इन्हें यदि आगे की ओर इस तरफ या इस तरफ बढ़ा दिया जाए तो ये रेखाएँ कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगी। ये रेखा इसके सम्मुख है और समांतर हैं, साथ ही बराबर हैं, तो ये भी एक समांतर चतुर्भुज होगा। तो समांतर चतुर्भुज की डेफिनेशन बहुत ही सरल है। ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर हों और बराबर हों। क्या समांतर हों और बराबर हों, ये याद रखिए। ये हो गया समांतर चतुर्भुज। आइए इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं।
वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर तथा बराबर होती हैं, समांतर चतुर्भुज कहलाता है। अब आप इसकी डेफिनेशन वीडियो को रोक के लिख सकते हैं और ये इसका एक चित्र भी बना सकते हैं। हम इन्हें नाम दे सकते हैं ए बी सी डी। ये इस तरीके से होगा। अब हम समांतर चतुर्भुज की और प्रॉपर्टी के बारे में देखेंगे, यानी कि समांतर चतुर्भुज के और कौन-कौन से गुण होते हैं। अगर हम बात करें इसके पहले गुण की, तो पहला गुण वही होगा क्या कि इसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर एवं बराबर होती हैं। तो हम इसके नीचे इसका पहला गुण लिख सकते हैं यहाँ पे कि इसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर एवं बराबर होती हैं। तो इस तरीके से हम इसकी पहला विशेषता या पहला गुण जो है इसे लिख सकते हैं। इसके साथ हम इसका दूसरा गुण भी समझ लेते हैं। इसका दूसरा गुण बिल्कुल सरल है। यहाँ पे देखिए, ये चार शीर्ष हैं और ये चार इसके कोण हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। ये वाला कोण और ये वाला कोण ये आमने सामने हैं, इसलिए ये सम्मुख कोण कहलाएँगे। और ये वाला कोण और ये वाला कोण ये भी आमने सामने है, तो ये भी सम्मुख कोण कहलाएँगे। तो सम्मुख कोण हमेशा इसके बराबर होते हैं। अगर ये 50 अंश का है तो ये भी 50 का ही होगा, और ये अगर 110 अंश का है मान लीजिए, तो ये भी 110 अंश का होगा। तो कहने का मतलब है कि समांतर चतुर्भुज के जो आमने सामने के कोण होते हैं वो बिल्कुल बराबर होते हैं। सम्मुख कोण केवल ये और ये बराबर नहीं होते, केवल कौन से बराबर होते हैं? सम्मुख कोण। तो हम इसको लिखेंगे कि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे इसके तीसरे गुण की। तीसरा गुण काफ़ी खास गुण है। इसके अनुसार समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को परस्पर समद्विभाजित करते हैं। इसका क्या मतलब है? जैसे विकर्ण क्या कहलाता है? आमने सामने के या सम्मुख शीर्षों को जब हम मिलाते हैं तो वो विकर्ण कहलाता है। जैसे इसको और इसको मिला देते हैं तो एक विकर्ण आ जाएगा। ये देखिए, तो ये क्या है? एक विकर्ण है। तो विकर्ण जो है, अगर हम इसका दूसरा विकर्ण खींचते हैं इस तरीके से, ये देखिए यहाँ पे यदि हम इसका दूसरा विकर्ण खींच देते हैं तो ये पहले वाले विकर्ण को बिल्कुल बराबर दो टुकड़ों में विभाजित कर देगा और ख़ुद भी दो टुकड़ों में विभाजित हो जाएगा। ये देखिए, जैसे ही हमने ये वाला खींचा तो ये AC बिल्कुल दो टुकड़ों में विभाजित हो गया, पहला टुकड़ा ये और दूसरा टुकड़ा ये। यानी कि अगर ये टोटल 10 का था, 10 सेंटीमीटर का, तो ये पहला टुकड़ा 5 सेंटीमीटर का बन गया और ये दूसरा टुकड़ा 5 सेंटीमीटर का बन गया। उसी तरीके से अगर ये दूसरा विकर्ण जो BD था, अगर ये मान के चलिए 10 सेंटीमीटर का था, तो ये भी 5 5 में बट गया। तो विकर्ण आपस में जब कटते हैं तो एक दूसरे को दो टुकड़ों में विभाजित कर देते हैं, वो भी बराबर बराबर। इसलिए बोल सकते हैं कि समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं वो परस्पर एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं इस तरीके से। तो ये हुए समांतर चतुर्भुज के गुण। इसके बाद हम इसका एक चौथा गुण और है जिसको डिस्कस कर लेते हैं। चौथा गुण इस तरीके से है कि जैसे मान के चलिए ये एक समांतर चतुर्भुज है, तो जब हम इसका एक विकर्ण खींचते हैं तो यहाँ पे दो त्रिभुज बन जाते हैं। पहला ए बी डी, ये देखिए ए बी डी, और जो दूसरा त्रिभुज बनेगा वो बनेगा डी सी बी। कौन सा बनेगा? डी सी बी। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण दो सर्वांगसम त्रिभुजों को बनाता है, यानी कि जितना ए डी बी होगा उतना ही डी सी बी होगा। यानी कि इन दोनों त्रिभुजों को यदि एक दूसरे के ऊपर रख दें तो ये एक दूसरे को बिल्कुल बराबर बराबर ढक लेंगे। इसे बोलते हैं दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। तो ये इसकी एक खास विशेषता होती है, तो इसको भी हम लिख लेते हैं। सर्वांगसम त्रिभुज का एक विकर्ण दो सर्वांगसम त्रिभुज, यहाँ पे फिर से लिखना पड़ेगा, समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण दो सर्वांगसम त्रिभुज, दो सर्वांगसम त्रिभुज त्रिभुज का निर्माण करता है। इस तरीके से आप ये अपनी नोटबुक में लिख लीजिएगा। ये चारों गुण आपको अच्छे से याद कर लेने हैं और इसे अपनी कॉपी में ज़रूर लिखिएगा। इसके पहले समांतर चतुर्भुज की डेफिनेशन और चित्र भी बना लेना है। इसके बाद हम आयत को पढ़ेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.